जय हिंद, स्वागत है आपका Edupraeter के यूट्यूब चैनल पे। लास्ट क्लास में हम लोग जनपद और महाजनपद पढ़े थे और ये भी डिस्कस किए थे कि महाजनपद में सबसे ज़्यादा पावरफुल मगध था और मगध क्यों सबसे ज़्यादा शक्तिशाली या पावरफुल था पूरे महाजनपद में, ये भी हम लोग समझ लिए थे। आज के क्लास में हम लोग वो सारी डायनेस्टी के नाम देखेंगे कि जो जो डायनेस्टी मगध में रूल की। तो सबसे पहले हम लोग डायनेस्टी का मतलब समझते हैं। डायनेस्टी डायनेस्टी को हिंदी में बोला जाता है। अगर डायनेस्टी का हिंदी में हम लोग मतलब देखें तो डायनेस्टी का हिंदी में मतलब होता है वंश या फिर राजवंश। ठीक है, इसको क्या बोलते हैं? वंश या फिर राजवंश। तो डायनेस्टी को हिंदी में क्या बोलते हैं? वंश या फिर राजवंश। मतलब अगर किसी एक परिवार का ही आदमी, किसी एक परिवार का ही आदमी बार बार राजा बनता जा रहा है, किसी एक ही परिवार का आदमी अगर राजा बनता जा रहा है और कहीं पे रूल किया जा रहा है, कहीं पे शासन किया जा रहा है, ऐसे चीज़ को क्या बोलेंगे? डायनेस्टी बोलेंगे। फॉर एग्जाम्पल, ये एक आदमी है, ठीक, ये अभी यहाँ का राजा है। फिर उसके बाद इस आदमी का जो बेटा होगा वो अगला राजा बनेगा, ठीक, फिर इसका जो बेटा होगा वो राजा बनेगा, फिर इसका बेटा राजा बनेगा। तो एक ही परिवार का आदमी अगर राजा बना जा रहा है तो उसी को क्या बोला जाएगा? डायनेस्टी बोला जाएगा। ठीक है, अब मगध में बहुत सारी डायनेस्टी आके रूल की, ठीक है, मगध में बहुत सारी डायनेस्टी आके रूल की। तो जो सबसे पहली डायनेस्टी आके रूल करती है उस डायनेस्टी का नाम है हरियंका डायनेस्टी। सबसे पहली जो डायनेस्टी आई इसका नाम है हरियंका डायनेस्टी। हरियंका सबसे पहली ऐसी डायनेस्टी थी जो मगध में रूल की थी। ठीक है, अब इस हरियंका डायनेस्टी के अंदर जो राजा आए थे, हरियंका डायनेस्टी के अंदर जो सबसे पहले राजा आके राजा बने उनका नाम था बिंबिसार। ठीक है, बिंबिसार सबसे पहले राजा थे। बिंबिसार के बाद अजातशत्रु, अजातशत्रु के बाद उदयन। ठीक, हरियंका डायनेस्टी सबसे पहली डायनेस्टी थी। इस डायनेस्टी के सबसे पहले राजा बने बिंबिसार, फिर अजातशत्रु और फिर उदयन। ठीक, उदयन के बाद ये डायनेस्टी खत्म हो जाती है और फिर हरियंका डायनेस्टी के बाद जो अगली डायनेस्टी आती है इसका नाम है शिशुनाग।
ठीक, शिशुनाग DYNASTY. Haryanka DYNASTY, Haryanka DYNASTY के बाद शिशुनाग DYNASTY. शिशुनाग DYNASTY में जो मेन इंपॉर्टेंट राजा लोग थे जिनको हम लोग को पढ़ना है वो होंगे सबसे पहले शिशुनाग। इन्होंने अपने नाम पे ही DYNASTY रख ली। ठीक, शिशुनाग के बाद अगले आएंगे काला अशोका। काल अशोक के बाद आएंगे नंदीवर्धन। नंदीवर्धन जो थे ये सबसे लास्ट राजा थे, ये सबसे आखिरी रूलर थे कहाँ के? शिशुनाग DYNASTY के। सबसे लास्ट रूलर कौन थे शिशुनाग DYNASTY के? नंदीवर्धन। अब शिशुनाग DYNASTY के बाद जो अगली DYNASTY आती है उसका नाम है नंद DYNASTY, नंदा DYNASTY या नंद DYNASTY. अब इस नंद DYNASTY के जो फाउंडर थे इनका नाम था महापद्म नंदा। नंद DYNASTY के जो फाउंडर थे इनका नाम था महापद्मनंदा। महापद्मनंदा के बाद बहुत सारे राजा बने और सबसे आखिरी राजा जो बनता है नंद DYNASTY का उसका नाम रहता है धनानंद। ठीक, धनानंद नंद DYNASTY का सबसे आखिरी राजा रहता है। फिर इस नंद DYNASTY के बाद आती है Maurya DYNASTY. Maurya DYNASTY, Maurya DYNASTY सबसे इंपॉर्टेंट DYNASTY है, इसको पूरा डिटेल में पढ़ना होगा। लाइव क्लास में वो सारी चीज़ें कवर करा दी जाएगी। यहाँ पे सिर्फ एक ओवरव्यू देख लीजिए कि कैसे कैसे कौन सी DYNASTY आई थी। मौर्य DYNASTY में जो सबसे पहले राजा आए उनका नाम था चंद्रगुप्त। ठीक, सबसे पहले राजा आए चंद्रगुप्त। चंद्रगुप्त के बाद आए बिंदुसार और बिंदुसार के बाद आए अशोक और अशोक के बाद दो राजा बने, एक का नाम था कुणाल और एक का नाम था दशरथ। ठीक, फिर इन दोनों के बाद जो सबसे आखिरी मौर्य राजा हुए इनका नाम था बृहद्रथा। बृहद्रथा जो थे ये सबसे आखिरी मौर्य राजा थे। अब मौर्य DYNASTY के बाद देखिए, मौर्य एक बहुत बड़ी DYNASTY थी, ठीक है, ये बहुत बड़े एरिया पे रूल कर रहे थे। तो एक बार हम लोग मौर्य DYNASTY तक देख लेते हैं कि मगध कैसे कैसे बढ़ता गया। तो देखिए, देखिए मगध जब 600 बीसी थी, 600 बीसी में मगध ये इतना छोटा सा था, ठीक। और इस टाइम यहाँ का रूलर कौन था, यहाँ पे कौन सी डायनेस्टी थी, हरियंका डायनेस्टी थी, ठीक है। सबसे पहली डायनेस्टी आई हरियंका डायनेस्टी, यहाँ पे आके रूल कर रही थी। स्टार्टिंग में मगध बस इतना था, हरियंका डायनेस्टी थोड़ा सा और बढ़ा के इतना कर लेती है मगध को, ठीक है। मगध में क्या होता है, थोड़ा सा और बढ़ जाता है। फिर जब हरियंका डायनेस्टी के बाद अगली डायनेस्टी कौन सी बताए थे, हरियंका डायनेस्टी के बाद आती है शिशुनाग। तो देखिए शिशुनाग डायनेस्टी में कहाँ तक चला जाता है ये, ये ऐसे इतना बड़ा हो जाता है मगध, ठीक। मगध पावरफुल तो था ही, क्यों पावरफुल था वो लास्ट क्लास में बता दिए थे। तो मगध जब पावरफुल था तो मगध क्या करता था, अपने आसपास के जो राज्य थे, जो जनपद या महाजनपद थे, उन पे अटैक करता था और उनको अपने में मिला लेता था, ठीक है। तो ये जो है शिशुनाग डायनेस्टी के टाइम पे इतना हो गया था। शिशुनाग डायनेस्टी के बाद जो अगली डायनेस्टी आई देखिए नंद डायनेस्टी, ठीक है, नंद एम्पायर, उसमें देखिए कितना बड़ा हो गया। ये पूरा मगध जो है इतना बड़ा, पूरी मगध इतनी बड़ी हो गई, इतने जगह पे मगध पे जो राजा बैठा था उसका कब्जा हो गया। फिर नंद डायनेस्टी के बाद जब अगली मौर्य डायनेस्टी आती है तो ये देखिए कितना बड़ा एरिया, लगभग लगभग पूरा इंडिया इन्होंने कब्जा कर लिया था। ये देखिए यहाँ से ऐसे जा रहा है और ये पूरा इंडिया के बाहर पाकिस्तान अफगानिस्तान भी मिला के इतना बड़ा पूरा एम्पायर बनाया था। किसके टाइम पे, मौर्य एम्पायर। जब अशोक राजा बने थे तो ये इतना पूरा एम्पायर उनके पास था। फिर अशोक के बाद क्या हुआ, अशोक के बाद जो पूरा एम्पायर दो पार्ट में डिवाइड हो गया था, ठीक है। एम्पायर क्या हुआ था अशोक के बाद दो पार्ट में डिवाइड हो गया था। जो वेस्ट वाला पार्ट था, ध्यान से सुनिएगा, एम्पायर पूरा दो पार्ट में डिवाइड हो गया था, एक वेस्ट पार्ट में और एक ईस्ट पार्ट में, ठीक। तो जो ईस्ट पार्ट में जो सॉरी जो वेस्ट पार्ट वाला रीजन था वहाँ पे कौन रूल कर रहा था, वेस्ट पार्ट पे कुणाल बैठ के रूल कर रहा था, ठीक। और ईस्ट पार्ट पे कौन बैठ के रूल कर रहा था, ईस्ट पार्ट पे दशरथ बैठ के रूल कर रहे थे, ठीक। फिर जब कुणाल और दशरथ के बाद राजा आते हैं, ठीक, वो उतने ज़्यादा शक्तिशाली नहीं रहते हैं कि इतने बड़े एम्पायर को बचा पाएँ। फिर धीरे धीरे करते हुए क्या होता है, मौर्य एम्पायर जो इतना बड़ा एम्पायर है, ठीक है, ये देखिए जो इतना बड़ा ये एम्पायर है, ये धीरे धीरे क्या होता है, ये धीरे धीरे टूटने लगता है और आखिर में एक राजा बसता है जिसका नाम रहता है बृहदरथा, ठीक, बृहदरथा। अब ये बृहदरथा जो है इसको मार दिया जाता है, ठीक। बृहदरथा उतना ज़्यादा पावरफुल रूलर नहीं था, मौर्य डायनेस्टी को ये अच्छे से संभाल नहीं पाया। फिर बृहदरथा को मार दिया जाता है और जब बृहदरथा को मार दिया जाता है तो अगली डायनेस्टी आ जाती है शुंग डायनेस्टी, ठीक है। अगली डायनेस्टी कौन सी आ जाएगी, शुंग डायनेस्टी आ जाएगी। देखिए ध्यान से समझिएगा, अभी अभी तक हम लोग क्या क्या देखें, सबसे पहली डायनेस्टी आई हरियंका डायनेस्टी, ठीक। हरियंका के बाद जो डायनेस्टी आई इसका नाम था शिशुनाग डायनेस्टी। शिशुनाग डायनेस्टी के बाद आई नंद डायनेस्टी। नंद डायनेस्टी के बाद आए मौर्य डायनेस्टी, ठीक। अब जब मौर्य डायनेस्टी ख़त्म होती है ना, तो मौर्य डायनेस्टी के बाद हम लोग को भारत में, हमारे इंडिया में दो तरीके के लोग दिखाई देंगे, ठीक है। ध्यान से समझिएगा इसको। मौर्य कितना बड़ा था आप लोग देख चुके हैं, अभी भी दिखाए हैं। लगभग लगभग ये लोग इतने एरिए पे पूरे पे बैठे हुए थे। इतना एरिया किसका था? मौर्य का, मौर्यास का था। तो इतना बड़ा एम्पायर टूट जाता है। तो इस पूरे इतने बड़े एम्पायर में दो तरीके के लोग आपको दिखेंगे, ठीक है। इतने बड़े एम्पायर को जब ये छोटे-छोटे पार्ट में टूट गया तो मौर्य एम्पायर को क्या हुआ, दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया। मौर्य एम्पायर दो पार्ट में टूट गया। कैसे, देखिए सामने, एक हो गए नेटिव सक्सेसर और दूसरे हो गए फॉरेन सक्सेसर। देखिए मौर्य एम्पायर काफ़ी बड़ा था। मौर्य एम्पायर का जब आखिरी राजा बृहद्रथा को मार दिया गया, ठीक, तो मौर्य तो चले गए, ठीक है, मौर्य चले गए। मौर्य के बाद उतने बड़े एम्पायर पे दो तरीके के लोग आएंगे रूल करने। पहले जो इंडिया के ही रहने वाले होंगे, ठीक, जो मौर्यास, जो इंडियंस हैं, जो हमारे धरती पे ही रह रहे हैं, वो लोग रूल करेंगे, और दूसरे जो बाहर से आके रूल करेंगे। जो इंडिया के ही रहने वाले हैं, हमारे धरती के ही रहने वाले हैं, ठीक है, उनको बोला जाएगा नेटिव सक्सेसर, और जो बाहर से आके हमारे ऊपर रूल करेंगे उनको बोला जाएगा फॉरेन सक्सेसर। फिर से समझ लीजिए, मौर्यास जो थे ये काफ़ी बड़े रूलर थे, काफ़ी बड़ी डायनेस्टी थी, काफ़ी बड़े एरिया पे रूल कर रहे थे। और जैसे ही मौर्यास डायनेस्टी ख़त्म होती है, मौर्य डायनेस्टी जैसे ही ख़त्म होती है, तो हम लोगों को भारत में दो तरीके के लोग जो है रूल करते हुए दिखेंगे। एक तो वो लोग राजा बनेंगे जो इंडिया के ही रहने वाले हैं, उनको बोला जाएगा नेटिव सक्सेसर, और जो बाहर से आके हमारे ऊपर रूल करेंगे इनको बोला जाएगा फॉरेन सक्सेसर, ठीक है। तो नेटिव और फॉरेन आप लोग को समझ में आ गया होगा। अब हम लोग ये जानेंगे नेटिव सक्सेसर कौन-कौन थे और फॉरेन सक्सेसर कौन-कौन थे। देखिए नेटिव सक्सेसर में अगर हम लोग देखें तो नेटिव सक्सेसर में दो डायनेस्टी आई, ठीक है। पहली डायनेस्टी का नाम था शुंगा डायनेस्टी, शुंग डायनेस्टी, और दूसरे वाले का नाम था सतवाहनास।
ठीक, ये शुंग डायनेस्टी और सातवाहन डायनेस्टी जो थे ये हमारे इंडियंस थे, ये इंडिया के ही रहने वाले थे और मौर्यास के बाद राजा बन गए। अब कुछ बाहर से भी आके हमारे ऊपर रूल करेंगे, उनको बोला जाएगा फॉरेन सक्सेसर। वो लोग कौन थे? इंडो ग्रीक, इंडो ग्रीक पहले, फिर इनके बाद आएंगे साकाज, ठीक, साकाज के बाद आएंगे पार्थियंस, और पार्थियंस के बाद आएंगे कुशन्स। ठीक है, एक बार फिर से अच्छे से समझ लीजिए। देखिए, मौर्य डायनेस्टी काफ़ी बड़ी डायनेस्टी थी, मौर्य डायनेस्टी काफ़ी बड़ी थी। जब मौर्य डायनेस्टी ख़त्म हो गई तो भारत में दो तरीके के लोग रूल करते हुए दिखाई देंगे। पहला, जो इंडिया के ही रहने वाले थे और राजा बन गए आगे चल के, उनको बोला गया नेटिव सक्सेसर। इसमें दो डायनेस्टी आई, शुंग डायनेस्टी और सातवाहन डायनेस्टी। और दूसरे लोग कौन थे जो बाहर से आके रूल कर रहे थे, इनको बोला गया फॉरेन सक्सेसर। इसमें पहले आए इंडो ग्रीक, फिर साकास, फिर पार्थियन, फिर कुशन्स। ठीक है, तो अब थोड़ा थोड़ा हम लोग जान लेते हैं कि शुंग डायनेस्टी कहाँ पे रूल कर रही थी, सातवाहन कहाँ पे रूल कर रहे थे, इंडो ग्रीक कहाँ पे रूल कर रहे थे, साकास कहाँ पे थे, पार्थियंस कहाँ पे थे और कुशान्स कहाँ पे थे। तो देखिए, देखिए यहाँ पे आप लोगों को अभी बताए थे कि ये वाला जो एरिया था, इसी एरिया में कौन थे, ये वाला जो एरिया है इतना, यहीं पे मगध हुआ करता था। ठीक, मगध डायनेस्टी जब यहाँ से ख़त्म हो गई तो इस जगह पे कौन आ गया था, बताए थे कि शुंगाज आ गए। तो ये जो इतना एरिया है इस जगह पे कौन आके रूल कर रहा है, यहाँ पे शुंगाज आके रूल कर रहे हैं। ठीक है, यहाँ पे शुंगा एम्पायर बन गया, यहाँ पे शुंगा डायनेस्टी आके रूल कर रही है। ठीक, तो इस एरिया में कौन रूल कर रहा है, शुंगाज डायनेस्टी रूल कर रही है। ठीक, और अगर आप इसी शुंगा डायनेस्टी के जस्ट नीचे देखेंगे इस जगह, तो यहाँ पे आपको सतवाहनास दिखेंगे। ये देखिए यहाँ पे कौन दिख रहा है, सतवाहनास दिख रहे हैं। ठीक, ये दोनों कैसे हो गए, शुंगा डायनेस्टी और सतवाहनास कैसे हो गई, ये लोग हो गए नेटिव सक्सेसर, जो यहीं के रहने वाले थे और यहाँ पे राजा बन गए। ठीक है, तो शुंगा इतना बड़ा एम्पायर इस जगह पे रूल कर रहा है, ठीक, और सतवाहनास यहाँ नीचे रूल कर रहा है। अब इसके बाद देखिए, नेटिव के बारे में तो दोनों हम लोग समझ लिए। फिर उसके बाद अब हम लोग को पढ़ना है फॉरेन, फॉरेन के बारे में, जो बाहर से आके रूल कर रहे थे। तो बाहर से आके रूल करने वाले में कौन थे? इंडो ग्रीक थे। देखिए इंडो ग्रीक यहाँ पे लिखा हुआ है। ये जो इतना एरिया था यहाँ पे कौन थे? इंडो ग्रीक बैठ के रूल कर रहे थे। ठीक, इंडो ग्रीक आप लोग देख लिए। फिर उसके बाद देखिए यहाँ पे एक पार्थियंस आप लोग को दिख रहे होंगे। ये देखिए यहाँ पे, यहाँ पे दिख रहा है पिंक कलर में। ठीक, तो इस जगह पे पार्थियंस थे। इंडो ग्रीक और पार्थियंस कैसे थे? बाहर से आए हुए थे, फॉरेन सक्सेसर थे। ठीक, तो इंडो ग्रीक आप लोग समझ गए किस जगह पे है, इधर ये जो ग्रीन वाला है, और यहाँ पे जो पिंक वाला है यहाँ पे कौन है? पार्थियंस हैं। ठीक, और बीच में आपको यहाँ पे साकास मिल जाएंगे। इस जगह पे थोड़े जगह पे साकास बैठ के रूल कर रहे थे, इतना एरिया जो है। ठीक है, ये आप लोग ले लीजिए, ये इतना एरिया जो है यहाँ पे कौन थे? यहाँ पे साकास थे। ये सारी चीज़ें तो सही चल रही थी, लेकिन इसके बाद यहाँ पे आते हैं हमारे कुशन्स। ठीक है, कौन आता है? कुशन्स आते हैं। और जब कुशन्स आएंगे तो पार्थियंस, इंडो ग्रीक और सुंगास तीनों को यहाँ से हटा देंगे और अकेले काफ़ी बड़े एरिया पे रूल करेंगे। ये देखिए, ये एम्पायर किसका है? ये एम्पायर हो गया है कुशन्स का। ठीक, तो इतना बड़ा एम्पायर हो गया है। ठीक, ये इतना बड़ा एम्पायर किसका है? कुशन्स का है। कुशन्स आते हैं, इंडो ग्रीक, साकास, पार्थियंस और सुंगास सबको हटा के इतने बड़े एम्पायर पे सिर्फ अकेले कौन रूल करता है? कुशन्स रूल करते हैं। ठीक है, इतने बड़े एम्पायर पे, पूरे एम्पायर पे कुशन्स रूल करते हैं। और कुशन्स के बाद, कुशन्स तक का तो आपको समझ में आ गया, कुशन्स के बाद कौन आ जाएगा? कुशन्स के बाद आ जाएंगे हमारे गुप्तास। ठीक है, कुशन्स को कौन हटा देगा? कुशन्स को हटा देगी गुप्ता डायनेस्टी। गुप्ता डायनेस्टी आएगी और कुशन्स को हटा देगी। और फिर गुप्ता डायनेस्टी को हटाएगा कौन? वर्धन डायनेस्टी। ठीक, वर्धन डायनेस्टी। इसी वर्धन डायनेस्टी के रूलर थे कौन? हर्षवर्धन। ठीक, हर्षवर्धन। अब जैसे ही हर्षवर्धन की डेथ हो जाएगी, ठीक, हर्षवर्धन की डेथ के बाद इंडिया में कौन ज़्यादा पावरफुल बन के आएगा? राजपूत। और इसी जगह से आपकी यहाँ से मेडिवल हिस्ट्री स्टार्ट हो जाती है, यहाँ से आपकी मेडिवल हिस्ट्री स्टार्ट हो जाती है। तो ये एक पूरा ओवरव्यू था किसके बारे में? मगध के बारे में, कि मगध में कौन-कौन सी डायनेस्टी कैसे कैसे आके रूल करना शुरू की। ठीक, इसको पूरा डिटेल में लाइव क्लास में पढ़ा दिया जाएगा और जो पढ़ चुके हैं पहले वाले बैच में उनका ठीक है। अब एक बार पूरा रिवीजन देख लेते हैं कि कैसे क्या-क्या हुआ था। देखिए, सबसे पहली डायनेस्टी जो आई थी मगध में वो कौन सी थी? सबसे पहली डायनेस्टी थी हरियंका डायनेस्टी। ठीक, हरियंका डायनेस्टी के बाद कौन आया? शिशुनाग डायनेस्टी आई। शिशुनाग डायनेस्टी आई। शिशुनाग डायनेस्टी के बाद कौन आई? नंद डायनेस्टी आई। नंद डायनेस्टी के बाद कौन आए? मौर्य डायनेस्टी आई। अब जब मौर्य खत्म हुए तो क्या हुआ? मौर्य का एम्पायर काफ़ी बड़ा था, तो ये दो तरीके के लोग आके, मौर्यास के बाद दो तरीके के लोग आके यहाँ पे इंडिया में रूल करते हुए दिखेंगे। पहला, जो इंडिया के ही रहने वाले हैं और राजा बन गए, उनको बोला गया है नेटिव सक्सेसर्स, ठीक, और जो बाहर से आके रूल करेंगे यहाँ पे उनको बोला गया है फॉरेन सक्सेसर। अब देखिएगा नेटिव सक्सेसर और फॉरेन सक्सेसर। अब नेटिव सक्सेसर में दो बताए थे, कौन कौन आए थे? सुंगा और दूसरा सतवाहनास। ठीक, सुंगा और सतवाहनास। और फॉरेन सक्सेसर में कौन आया था? फॉरेन सक्सेसर में इंडो ग्रीक थे, इंडो ग्रीक के बाद साकास थे, साकास के बाद पार्थियंस, पार्थियंस के बाद कुशन। अब इन लोग की जगह कौन कौन सी थी, ये लोग किस किस एरिया पे रूल कर रहे थे, तो ये भी देख लीजिए। अगर मान लीजिए ये इंडिया हो गया उस टाइम का हम लोग का पूरा, तो इस एरिया में कौन बैठ के रूल कर रहा था? इतने बड़े में, इतने बड़े में सुंगास बैठे थे। यहाँ पे कौन था? सुंगास था। यहाँ नीचे कौन थे? नीचे यहाँ पे सतवाहनास थे। यहाँ पे कौन था? सतवाहनास थे। ठीक, इधर छोटे से एरिया में कौन बैठे थे? यहाँ पे साकास बैठे थे। इधर बाहर वाले एरिया में कौन था? इधर का जो एरिया था इसमें कौन था? यहाँ पे इंडो ग्रीक थे। इंडो ग्रीक से थोड़ा सा इधर कौन थे? यहाँ पे इस जगह पे, यहाँ पे बताया तो कौन था? पार्थियंस थे। ये सब कोई अपना अपना रूल कर रहे थे। तभी एंट्री किसकी होती है? इसी टाइम एंट्री होती है कुशंस की। ये देखिए यहाँ पे ये कुशंस की एंट्री होगी। अब जब कुशंस आएंगे तो कुशंस इस पूरे एरिया पे रूल करने लगेंगे। कुशंस कितना पूरा कैप्चर कर लेंगे? कुशंस आएंगे और ये पूरा ऐसे कैप्चर कर लेंगे, ये इतना बड़ा पूरा कैप्चर कर लेंगे अकेले कौन? इस पूरे जगह पे फिर कौन आ जाएगा? इस पूरे जगह पे एक अकेला बैठ जाएगा कुशंस। और कुशंस के बाद कौन आएगा? कुशंस को रिप्लेस करेंगे गुप्तास, और गुप्तास के बाद आएंगे वर्धन डायनेस्टी, वर्धान डायनेस्टी। और वर्धान डायनेस्टी के सबसे आखिरी पावरफुल राजा कौन होंगे? हर्षवर्धन। और हर्षवर्धन की डेथ हो जाएगी। हर्षवर्धन के बाद कौन सबसे ज़्यादा पावरफुल आएगा राजपूत हो जाएंगे। और जैसे ही राजपूत की आपको पढ़ना शुरू करेंगे, यहाँ से क्या हो जाता है स्टार्ट, यहाँ से हम लोग की मेडिवल हिस्ट्री स्टार्ट हो जाती है। तो ये एक पूरा ओवरव्यू था कि कौन-कौन डायनेस्टी कब कब और किस किस जगह पे रूल की। अब एक एक डायनेस्टी को डिटेल में पढ़ना होगा, ठीक। तो वो जो है लाइव क्लासेस में पढ़ाया जाएगा, तो आप लोग तब तक वेट करिए, लाइव क्लासेस स्टार्ट होंगी। उसके बाद आप लोग को अब अगला टॉपिक जो यूट्यूब पे मिलेगा वो मिलेगा गौतम बुद्ध की पूरी बायोग्राफी और उसके बाद महावीरा जी की पूरी बायोग्राफी। तो अगर आपको ये वीडियो लेक्चर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.